Hare Krishna, I am Shaloo. I am a tarot reader and an astrologer. स्वागत है आपका मेरे चैनल पर, जहां पर मैं टैरो से संबंधित वीडियोस बनाती हूं। आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूं अगस्त का राशिफल। ये एक जनरल रीडिंग है और आपके ज़ोडिएक साइन पर बेस्ड है, यानी कि बर्थ डेट के हिसाब से आपकी जो भी राशि बनती है उस हिसाब से आप इस राशिफल को देखिए। अगर आपको आपका ज़ोडिएक साइन नहीं पता है तो सभी ज़ोडिएक साइंस की लिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। आप अपने बर्थ डेट के कॉरस्पॉन्डिंगली अपना ज़ोडिएक साइन चेक कर सकते हैं। Remember, this is a general reading, so it may or may not resonate with you. चलिए शुरू करते हैं। Hello Aries, let's see August का राशिफल आप लोगों के लिए। एरीज अगस्त राशिफल, एरीज अगस्त राशिफल। सो एरीज, किसी तरह का सेलिब्रेशन हो सकता है अगस्त में, कोई वेडिंग हो सकती है, कोई ग्रेजुएशन हो सकती है, एंगेजमेंट हो सकती है, या कुछ लोगों के लिए यहाँ पे जो है चाइल्ड बर्थ की न्यूज़ हो सकती है। तो किसी ना किसी चीज़ को आप सेलिब्रेट कर सकते हैं कमिंग वीक मंथ में अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। इंजॉय करते हुए नजर आ रहे हैं। You need to celebrate, you want to celebrate, you want to have fun with your friends and family. यहाँ पे जो है किसी तरह का एक टेम्परेरी स्टैंडस्टिल भी आ सकता है। अगर कोई काम आप बहुत शिद्दत से चल रहे थे तो वहाँ पे किसी तरह का एक पॉज नज़र आ रहा है, पर टेम्परेरी है। ये जो एक पॉज है टेम्परेरी पॉज होगा, चीज़ें जल्दी ही आपके लिए जो है ये ऑब्स्टेकल्स हट जाएंगी, तो उसके लिए आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। चीज़ों को एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से देखने की ज़रूरत है, एक डिफरेंट व्यू पॉइंट से देखने की ज़रूरत है, दूसरों के पर्सपेक्टिव को भी समझने की आपको ज़रूरत है। थोड़ा रिलैक्स भी करिए, थोड़ा हेक्टिक वीक रह सकता है, तो टेक टाइम टू रेस्ट और टेक अ वेकेशन। तो अपने को रिजुविनेट करने पे भी आप फोकस करिए अगस्त में। कोई भी डिसीजन है, हेस्टी डिसीजन मत लीजिए, थोड़ा टाइम लीजिए, allow more time before making any decision because hasty decisions may prove harmful for you. Meditation करिए, मेडिटेशन आपको जो है हेल्पफुल रहेगी कमिंग मंथ में। Hello Taurians, let's see August क्या ला रहा है, क्या ब्लेसिंग्स हैं अगस्त में, क्या गाइडेंस है। सो टॉरियंस, अगस्त में जो है किसी न किसी स्पिरिचुअल ऑर्गेनाइजेशन के साथ आप जुड़ सकते हैं। स्पिरिचुअलिटी पे आपका थोड़ा फोकस रहेगा। You will be seeking out mentors and like minded friends. So spirituality में आप अपना टाइम स्पेंड करते हुए नजर आ रहे हैं। थोड़े ट्रेडिशनल भी रहेंगे। आपकी जो अप्रोच है चीज़ों की तरफ, अपने काम की तरफ, अपनी रिलेशनशिप्स की तरफ, वो थोड़ी ट्रेडिशनल और ऑर्थोडॉक्स रहेगी।
इनकम अच्छी रहेगी, अबंडेंस का इनफ्लो होता हुआ नजर आ रहा है। आप में से कुछ लोग जो है बिजनेस अगर करते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा टाइम देखा जा रहा है। आप में से कुछ लोग किसी नए बिजनेस की शुरुआत कर सकते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स या कॉन्ट्रैक्ट साइन कर सकते हैं। सो इनकम का और प्रोफेशनली जो है आप लोगों के लिए थोड़ा टाइम पीरियड अच्छा यहाँ पे रहता हुआ नज़र आ रहा है। आप में से कुछ लोग अपने आप को थोड़ा रिस्ट्रिक्टेड भी फील कर सकते हैं, तो उस टेंडेंसी से आपको बचने की ज़रूरत है, अपनी ईगो को चेक में रखने की ज़रूरत है। Some of you may be overly focused on material things, तो अपना जो है मटेरियलिज्म और स्पिरिचुअलिटी में आप थोड़ा बैलेंस बना के रखिए। थोड़ी नेगेटिविटी हो सकती है तो उस नेगेटिविटी को चेक में रखने की ज़रूरत है। अपने थॉट्स को, अपने आउटलुक को आप positive. Hello Geminis, let's see what's August bringing for you. Geminis August, Geminis August, Geminis August. So Geminis, किसी तरह का आपके काम में टेम्परेरी पॉज आ सकता है और उस वजह से आप अननेसेसरी वरी कर सकते हैं, तो यहाँ पे एंक्शियस होने की ज़रूरत नहीं है। This is just a temporary phase. आपने जो है काफ़ी मेहनत की है अपने काम में, your seeds are well planted, so आपको वरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चीज़ें जो है जैसी आपने होप की थी शायद वैसी नहीं हो रही हैं, पर्सनल लाइफ में हो सकता है या प्रोफेशनल लाइफ में हो सकता है, और इस वजह से आप परेशान हो सकते हैं। या आप में से कुछ लोग हो सकता है कि कोई गलती कर दें और उस वजह से you are becoming anxious, you are not able to see the positive sign of जो side of the situation. So again आपके लिए एडवाइस ये है कि आप पॉजिटिव रहिए, अननेसेसरी वरी मत करिए। This is just a temporary phase. कोई एक्साइटिंग न्यूज़ भी आती हुई नज़र आप लोगों के लिए आ रही है। किसी काम के सिलसिले में आपको कोई एक्साइटिंग न्यूज़ मिल सकती है। अगर शायद कहीं आप जॉब चेंज के बारे में सोच रहे थे तो उसके लिए एक अच्छा मंथ आप लोगों के लिए रहता हुआ नज़र आ रहा है। क्रिएटिव रहेंगे, कॉन्फिडेंट रहेंगे और चीज़ों को बहुत अच्छे से आप हैंडल करेंगे। हेलो कैंसेरियंस, कैसे हैं आप सब? Let's see what's August bringing for you. August for Cancerians, August for Cancerians, August for Cancerians. Cancerians, कोई इवेंट हो सकता है, कुछ अचानक कोई अनएक्सपेक्टेड सडन इवेंट हो सकता है जिसको आपको इमीडिएटली अटेंशन देने की ज़रूरत है और यहाँ पे time is of the essence, तो टाइमली एक्शन लेने की ज़रूरत है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कोई हेस्टी डिसीजन ले, थिंक थिंग्स थ्रू केयरफुली। किसी तरह का ट्रैवल भी हो सकता है, काम को सिलसिले में आपको जो है ट्रैवल करना पड़ सकता है। अपने इंट्यूशन के सुनिए, पेशेंस रखिए, जो भी डिसीजन लेना है आप अपने दिल की सुनिए, इनर वॉइस की सुनिए और इस हिसाब से आप डिसीजन लीजिए। कुछ भी रैश एक्शन मत लीजिए, consider carefully what you want before taking action.
एक लीप ऑफ फेथ भी लेते हुए नजर आ रहे हैं, अपने ड्रीम्स को चेस करते हुए नजर आ रहे हैं। अनएक्सपेक्टेड अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों के लिए आ सकती हैं। प्रोफेशनल लाइफ में कोई अपॉर्चुनिटी आ सकती है या किसी नई रोमांस की भी शुरुआत हो सकती है। सो एक इनोसेंस, एक चाइल्ड लाइक इनोसेंस से आप उन चीज़ों को हैंडल करते हुए यहाँ नज़र आ रहे हैं। हेलो लियोस, देखते हैं अगस्त आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। लियोस अगस्त राशिफल, अगस्त राशिफल फॉर लियोस। लियोस, पैसों को लेकर थोड़ा अपना एटीट्यूड आपको ठीक करने की जरूरत है। You will either be too frivolous और टू कॉशियस विद मनी, तो एक बैलेंस्ड अप्रोच रखिए पैसों की तरफ। जो बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए टाइम पीरियड अच्छा देखा जा रहा है। Good business decisions will lead you good income. आप में से कुछ लोग जो है चैरिटी में पैसे स्पेंड कर सकते हैं। You will work for the under privileged. Happy time, successful times are indicated for you. You will get brilliant new ideas that will lead you to success. You will be confident and you will have confidence in your dreams, in your goals. So overall बहुत अच्छा एक टाइम आप लोगों के लिए नज़र आ रहा है। जो कपल्स हैं, चाइल्ड बर्थ के लिए ट्राई कर रहे थे, कंसीव करने की कोशिश कर रहे थे, उनके लिए भी कमिंग मंथ जो है एक अच्छा मंथ जो है रहता हुआ नज़र आ रहा है। यूनिवर्स की ब्लेसिंग्स आपको मिलती हुई नजर आ रही है। You have the resources and you have the ability to manifest your goals and desires. Life is magical at this moment. So overall very good, very positive month for you. Hello Virgos, let's see how August is going to be for you. August का राशिफल वर्गोस के लिए, अगस्त का राशिफल वर्गोस के लिए। So Virgos, you are being very anxious for whatever reason. काफ़ी फियर, काफ़ी नेगेटिविटी रहती हुई नज़र आ रही है मन में। You are expecting the worst and because of this you will be having sleepless nights. इस एंग्जाइटी की वजह से, इस टेंशन की वजह से आपको कुछ हेल्थ रिलेटेड कंसर्न्स हो सकते हैं। तो अननेसेसरी आप जो है वरी मत करिए, थोड़ा अपने आउटलुक को पॉजिटिव रखिए। किसी तरह की कोई अपॉर्चुनिटी यहाँ पे मिस हो सकती है, उसको आप रिग्रेट कर सकती हैं। इन जनरल थोड़े बोर्ड, डिसकंटेंटेड यहाँ पे आप नज़र आ रहे हैं। सो यहाँ पे अपने आप को ओपन रखिए पॉसिबिलिटीज़ की तरफ, ऑफर्स की तरफ। ऐसा ना हो अपने बोर्डम, अपने डिसकंटेंटमेंट के चलते कोई हाथ आती अपॉर्चुनिटी आप खो दें। ओवरऑल जो है काफ़ी एक डिसअपॉइंटेड एनर्जी में ओवरऑल इस मंथ आप रहते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पे अपनी हीलिंग पे आप फोकस करिए, सेल्फ केयर पे फोकस करिए। You need to forgive others and move on. कुछ सेल्फ केयर जो है या हीलिंग जो टेक्निक्स को आप अपनाएं, अपने आप को हील करने पे फोकस करें। थोड़ी वेकेशन, अगर पे वेकेशन पे जा सकते हैं तो एक वेकेशन ले लें, या इन जनरल नेचर के साथ टाइम स्पेंड करें, मेडिटेट करें, अपनी ओवरऑल जो है मेंटल हेल्थ पे आप फोकस करिए। Hello Librans, let's see how August is going to be for you. August rashifal Libra के लिए, अगस्त राशिफल libra के लिए। सो लिब्रांस, एक अच्छा मंथ आप लोगों के लिए रहता हुआ नजर आ रहा है, एक सक्सेसफुल टाइम रहता हुआ नजर आ रहा है। You will be confident, you will confidently accept the opportunities that are being offered to you. जिस भी काम में डालेंगे आपके लिए सोना ही रहेगा। सो एक प्रोफेशनल के लाइफ के लिए एक बहुत ही अच्छा टाइम पीरियड आप लोगों के लिए नज़र आ रहा है। जो बिजनेस कर रहे हैं उनके लिए गोल्डन पीरियड रहता हुआ नजर आ रहा है। You will be practical, professional, responsible and generous. Family life के लिए भी एक अच्छा टाइम रहता हुआ नजर आ रहा है। Very happy family life is indicated for you. Financial abundance रहेगी, फाइनेंशियल सिक्योरिटी रहेगी, अपनी फैमिली अपने बच्चों के साथ एक क्वालिटी टाइम स्पेंड करेंगे। You will be finding magic in the little things of life. Relationship में जो है आपकी बॉन्डिंग स्ट्रांग होती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है। जो सिंगल थे उनकी लाइफ में एक नए रोमांस की शुरुआत हो सकती है। जो जिनकी लाइफ में कुछ कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था तो उस कॉन्फ्लिक्ट का एक पॉजिटिव जो है रेजोल्यूशन होता हुआ नजर आ रहा है। So overall very good, very positive vibes are indicated for you. Hello Scorpios, आपके लिए अगस्त का राशिफल देखते हैं। अगस्त राशिफल फॉर स्कॉर्पियोस, अगस्त राशिफल फॉर स्कॉर्पियोस। सो स्कॉर्पियोस किसी कंपटीशन में रहते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ कंपटीशन हो सकता है वर्क प्लेस में, किसी तरह का कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है आपके कोलीग्स के साथ। सो यहाँ पे जो है काफ़ी आपको जो फोकस रहना पड़ेगा अपने काम को लेकर, अदरवाइज आप कंपटीशन में पीछे रह जाएंगे। सो अपनी पूरी मेहनत, अपनी पूरी शिद्दत के साथ आप काम करिए। काम काफ़ी आपका जो है हेक्टिक हो सकता है। जहाँ पे आप डेलीगेट कर सकते हैं डेलीगेट करिए, दूसरों से हेल्प लेने की ज़रूरत है तो accept help from others. Life थोड़ी आउट ऑफ बैलेंस होती हुई यहाँ पे नज़र आ रही है और स्ट्रेस रिलेटेड जो है आपको हेल्थ कंसर्न्स हो सकते हैं। So you need to bring your life back to balance. Overall happy times are indicated in your personal life. You will be making positive, optimistic, long term plans for your personal life. किसी तरह की विश फुलफिलमेंट भी आप लोगों के लिए यहाँ पे होती हुई नजर आ रही है। हेलो सेजिटेरियंस, देखते हैं अगस्त आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। अगस्त राशिफल फॉर सेजिटेरियंस, अगस्त राशिफल फॉर सेजिटेरियंस, अगस्त राशिफल फॉर सेजिटेरियंस।
So Sagittarians, you will get a gift, some kind of gift. It may be a gift of money, it may be a gift of time or effort. So किसी तरह का गिफ्ट आपको मिलता हुआ नजर आ रहा है, नई करियर की अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हुई नजर आ रही हैं आपके लिए। जॉब चेंज के बारे में सोच रहे थे तो this is a good time, you may get some good offer. अगर लोन के लिए अप्लाई किया था तो आपका लोन अप्रूव हो जाएगा। अगर किसी तरह का कर्जा चल रहा था आपके ऊपर तो you will be able to pay off the debt. For personal life also a good time is indicated. Some of you may fall in love, एक नई रोमांस की शुरुआत हो सकती है। Some of you may get a wedding proposal. किसी तरह का सोशल इवेंट आप अटेंड कर सकते हैं या कोई फैमिली गैदरिंग या फंक्शन आप अटेंड कर सकते हैं। You will be emotional, you will be romantic and you will be enthusiastic in your life. Abundance रहेगी, प्रॉस्पेरिटी रहेगी। किसी तरह की लग्जरी पे आप स्पेंड कर सकते हैं। You will be caring towards other. किसी अगर आप चाइल्ड बर्थ के लिए ट्राई कर रहे थे तो उसके लिए भी जो है कमिंग मंथ जो है एक अच्छा टाइम पीरियड नज़र आ रहा है। Hello Capricorns, let's see August क्या लेकर आ रहा है आप लोगों के लिए। अगस्त राशिफल फॉर कैप्रिकॉर्न्स, अगस्त राशिफल for Capricorns. So Capricorns, work place पे किसी तरह का कंपटीशन आपको फेस करना पड़ सकता है, कुछ पॉलिटिक्स हो सकती है आपके पीठ पीछे, किसी तरह का कॉन्फ्लिक्ट हो सकता है। तो वर्क प्लेस पे जो है चीज़ें आपके लिए काफ़ी हेक्टिक रहती हुई नज़र आ रही हैं। काम का बोझ थोड़ा बढ़ सकता है तो आपको चीज़ों को डेलीगेट करने की ज़रूरत है दूसरों से। जहाँ पे आप हेल्प ले सकते हैं वहाँ पे आप हेल्प लीजिए। लाइफ आपकी आउट ऑफ बैलेंस होती हुई नज़र आ रही है तो इसका बैलेंस आपको रिस्टोर करने की ज़रूरत है। काफ़ी स्ट्रेस ले सकते हैं आप अपने काम को लेकर और इस वजह से जो है स्लीपलेसनेस हो सकती है, इंसोम्निया हो सकता है, कोई हेल्थ रिलेटेड इशू हो सकता है। तो आपके लिए एडवाइस ये है कि अपने काम को थोड़ा चेक में रखिए और अननेसेसरी आप स्ट्रेस मत लीजिए। पर्सनल लाइफ के लिए अच्छा टाइम रहेगा, एक happy time is indicated. You will be making positive long term plans with your partner. Life आपकी पर्सनल जो जैसी भी जिस डायरेक्शन में जा रही है बिल्कुल ठीक डायरेक्शन में जा रही है। किसी तरह का विश फुलफिलमेंट का भी टाइम है तो आपकी कोई डिज़ायर भी यहाँ पे पूरी होती हुई नजर आ रही है। हेलो एक्वेरियंस, let's see आप लोगों के लिए अगस्त क्या लेकर आ रहे हैं, क्या गाइडेंस है आप लोगों के लिए, क्या एनर्जीज हैं। So Aquarians, you need to make time for those around you. तो इतना बिजी मत रहिए कि अपनी फैमिली अपने फ्रेंड्स के लिए टाइम ही मत निकाल पाएँ, तो थोड़ा टाइम निकालिए, एक सेंसिबल अप्रोच रखिए और अपनी लाइफ का बैलेंस मेंटेन रखिए। You will deal with any challenge that come your way in a very kind and very understanding manner.
बहुत कुछ चल रहा है आपकी लाइफ में, इसी एक ही टाइम पे किसी तरह का डिसीजन लेना पड़ सकता है। सो आपको अपनी जो लाइफ है उसको लेकर बहुत सीरियस होने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा एक जो है प्लेफुल जो अप्रोच है वो आप मेंटेन रखिए। बहुत हेक्टिक चीज़ें रहती हुई नज़र आ रही हैं, बहुत तेज़ी के साथ चीज़ें होंगी आपके आसपास और काफ़ी बिजी रहेंगे। इस वजह से एक रेस्टलेसनेस वाली, एक टायरलेस एनर्जी नज़र आ रही है। सो कुछ भी डिसीजंस लेने से पहले आप जो है अपने ऑप्शंस को रिव्यू करिए। Take time to carefully review your options and then take a decision and try to do things in a creative way. किसी तरह का ट्रैवल आपको करना पड़ सकता है अपने काम के सिलसिले में। हेलो पाइसियंस, देखते हैं अगस्त आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। अगस्त राशिफल पाइसियंस के लिए, अगस्त राशिफल पाइसियंस के लिए, अगस्त राशिफल पाइसियंस के लिए। सो पाइसियंस, किसी तरह की विश पूरी होती हुई नजर आ रही है आपकी कमिंग मंथ में। कुछ भी कंसर्न्स चल रहे थे वो फेड अवे होते हुए नजर आ रहे हैं। आपकी लव लाइफ के लिए एक अच्छा टाइम पीरियड रहेगा। एक नए रोमांस की शुरुआत हो सकती है। You will meet the love of your life. एक लीप ऑफ फेथ लेते हुए नजर आ रहे हैं। You will be following your dreams, you will get unexpected opportunities and offers coming your way. You need to listen to your intuition. कुछ भी डिसीजन लेना है तो अपने दिल की सुने और उस हिसाब से आप डिसीजन लीजिए। पेशेंस रखिए and consider carefully before acting. जो भी आपको चाहिए, क्या चाहिए आपको, इस बारे में सोचिए, अपने ऑप्शंस को रिव्यू करिए और तब कोई डिसीजन लीजिए और डिसीजन लेते हुए आप अपने इंट्यूशन की सुनिए। तो ये था अगस्त महीने का आपका राशिफल। कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आप इसे कितना रेजोनेट कर पाए। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करें। And if you want to see more such tarot related videos then do subscribe to my channel and do not forget to hit the bell icon so that you get notified every time I post a new video. Until my next video, bye and take